हाय स्टूडेंट, आज इस video mein बताने जा रहा हूँ कि brick ki test kaise की जाती है और कितने तरीके के इसके टेस्ट होते हैं। एज we know that, जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी brick ki testing करने के लिए मेनी टाइप ऑफ टेस्ट हैं। जैसे पहला है वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट, दूसरा है इसकी जो है स्ट्रेंथ चेक करना, तीसरा है इसके hardness को चेक करना, चौथा है कलर को चेक करना। ऐसे बहुत सारे इसके टेस्ट हैं जो कि हम टेस्ट करके बता सकते हैं कि ये किस क्लास का ब्रिक्स है, फर्स्ट क्लास का है कि सेकंड क्लास का है कि थर्ड क्लास का है। तो एक होता है नेल के द्वारा भी किया जाता है। जैसे अगर कोई brick है उसके ऊपर हम नेल जो नाखून होता है उससे अगर स्क्रैच करें तो कोई उस, उस पर स्क्रैच ना आए। अगर कोई स्क्रैच नहीं आता है तो मानते हैं हम कि वो जो है गुड क्वालिटी का ब्रिक्स है। दूसरी है इसकी स्टैंडर्ड साइज भी चेक करते हैं। जिसे माना गया है कि brick की जो स्टैंडर्ड साइज होती है nineteen into nine into nine centimetre होना चाहिए, मतलब उन्नीस centimetre into nine centimetre into nine centimetre. अगर बात करें विथ मोर्टार, मसाले के साथ क्या साइज हो जाती है, तो twenty centimetre into ten centimetre into ten centimetre माना जाता है विथ मोर्टार। फिर इसके कुछ रिंगिंग साउंड टेस्ट किए जाते हैं कि अगर मैं दो brick को आपस में लड़ाता हूं तो उन लोगों, उन दोनों के बीच एक अच्छे क्वालिटी का रिंगिंग साउंड, साउंड आना चाहिए। और इसको अगर मैं थोड़ी सी ऊंचाई से गिराऊं तो ये क्रैक नहीं होना चाहिए ब्रिक्स। और इसकी वा-, वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी भी चेक करते हैं, इसकी स्ट्रेंथ भी चेक करते हैं। तो मतलब साइट पर आप लोग अगर जाइए, फ्रेशर हैं आप और brick ki test करना है तो कहा जाता है किसी भी रेंडमली अगर brick को चेक करना है तो पंद्रह से बीस ब्रिक्स को उठा लिया जाता है। उनके साइज, साइज को चेक करो, उनकी वाटर एब्जॉर्प्शन चेक करो, उनकी स्ट्रेंथ चेक करो, hardness चेक करो, कलर चेक करो, ये सब। और इसमें बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूएंट मिलाए जाते हैं। सिलिका हो गया, लाइम हो गया, मैग्नीशिया हो गया, जैसे आयरन हो गया। आयरन जो होता है इसके कलर को प्रोवाइड करता है, ठीक। तो brick के ये सब सारे टेस्ट होते हैं जो भी किसी भी brick को मैं चेक करके बता सकता हूँ कि वो किस क्लास का ब्रिक्स है।
तो ब्रिक्स का टेस्ट बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप फ्रेशर हैं तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि साइड पर गए और पता करना हो कि ब्रेक ये हमारे लिए सही है या नहीं है। तो उसके लिए ये सारे जितने भी मैंने video में बताया हूँ कि कैसे पता करेंगे तो सारे स्टेप आप लोग एक के बाद एक फॉलो कीजिएगा और फिर अगर क्राइटेरिया जिसका जैसा आ रहा है उस तरीके के क्राइटेरिया में ये brick चला जाएगा। तो मेन मेन यही है कि brick को टेस्ट करने का उसका वा, वाटर एब्जॉर्प्शन हो गया, उसकी hardness हो गई, उसकी स्ट्रेंथ हो गई, उसके कलर हो गए, उसके shape and size हो गए। ये सब brick के चेक करने के तरीके हैं। यहाँ जो है एग्रीगेट रखा गया है, जो कि ट्वेंटी एम एम साइज़ का है एग्रीगेट। और ये जो है बाउंड्री वाल यहाँ पर बन रहा है तो उस बाउंड्री वाल में ट्वेंटी एम एम साइज़ का जो है एग्रीगेट यूज़ किया जाएगा। और फ़र्स्ट क्वालिटी का ब्रिक्स है, जिसको टेस्ट कर लिया गया है। तो सारी क्वालिटी इसकी फ़र्स्ट क्लास के जैसा ही फॉलो हो रहा है। तो ये brick जो है फ़र्स्ट क्वालिटी का brick है। तो इस छोटे से video में आप लोगों को मैं यही जानकारी दिया है कि साइट पर अगर आप जा रहे हैं, फ्रेशर हों, तो brick ki test करना हो तो इतने तरीके के टेस्ट होते हैं जो कि आप आसानी से कर पाएंगे। और ये एग्रीगेट है जिसकी साइज़ ट्वेंटी एम एम है और उस साइड पर आपको प्लान में दिया रहेगा कि किस ग्रेड्स का काम कराना है। कॉलम का हो गया, बीम का हो गया, एम टेन कराना है कि एम फिफ्टीन कराना है कि एम ट्वेंटी कराना है कि एम ट्वेंटी फाइव कराना है, कितने जो है एम एम का जो है बार यूज करना है, twelve M M, sixteen M M या ट्वेंटी एम एम, ये सब आपके जो है उसमें प्लान में दिया रहेगा और उसके हिसाब से आप लोग जो है काम कराना होता है उसी से। प्लान में हर एक स्टैंडर्ड एज ए स्टैंडर्ड लेना होता है, क्या रेशियो होना चाहिए, जैसे एम टेन हो गया one ratio three ratio six होता है, एम फिफ्टीन का हो गया one ratio two ratio four होता है, एम फिफ्टीन हो गया one ratio one point five ratio three होता है। तो ये सब स्टैंडर्ड साइज हो स्टैंडर्ड होता है, उनका रेशियो चलता है। तो ये सब कुछ प्लान में दिया रहेगा कि इस कॉलम में कौन सा चलेगा, बीम में कौन सा चलेगा, फिर चुनाई करेंगे तब कितना रेशियो चलेगा सीमेंट का और जो है सैंड का। तो ये सब इस video में इतनी जानकारी है। बाकी video पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.